Hello everyone and welcome to educaptain. So यार ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी के इंग्लिश के जो हमारे टॉपर है उनकी आंसर शीट को बहुत थॉरोली देखने वाले हैं। कौन सी ऐसी मिस्टेक्स है जो कि हमें नहीं करनी है और कैसे आंसर्स को प्रेजेंटेबल बनाना है। बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है भाई, ये सब कुछ निचोड़ लेंगे। देखो यार, सबसे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ रिकमेंड करूंगा, हमारा जो पेपर हमें मिलेगा that is सवा दस बजे जो हमें हमारा पेपर मिलेगा, रीडिंग टाइम हमारा स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद साढ़े दस बजे हमारा एग्जाम जो है वो स्टार्ट हो जाता है। अभी हमारे पास जितने भी पेपर के लिए दिन बचे हैं, आप क्या करना, सुबह साढ़े दस बजे डेली अनसॉल्व सैंपल पेपर्स लेके बैठो। उससे होगा क्या, आपके ब्रेन और आपकी बॉडी को आदत हो जाएगी। वरना क्योंकि हमारी लाइफ का जो है बहुत नया नया बिल्कुल बिल्कुल पहला बोर्ड होता है बहुत बच्चों का, तो हम नर्वस कर जाते हैं। इससे होगा क्या, आपके ब्रेन को आदत होगी आर्टिकल लिखने की, राइटिंग सेक्शन करने की, लिटरेचर करने की। तो ये हैबिट आपको बाकी बच्चों से बहुत आगे ले जाएगी। दूसरा, अगर मैं इन टॉपर की बात करता हूँ तो थ्रू आउट अगर मैं आप लोगों को इनकी आंसर शीट दिखाता हूँ तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन जो इन्होंने सजाई हुई है। ये इनका सेक्शन वन स्टार्ट हुआ है। मैं ऐसा नहीं है कि बिल्कुल स्टार्टिंग की ही बात करूंगा, मैं इनको बिल्कुल एंड में लेकर आता हूं। ये आंसर शीट अगर आप एंड में देखोगे ना तो एंड के अंदर भी ऐसा लग रहा है कि भाई इन्होंने प्रॉपर मोती बरसाए हुए हैं। तो एक चीज आपको ख्याल रखना है कि भाई बिल्कुल थ्रू आउट your paper आपकी हैंड राइटिंग जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। यार देखो, जो हमारे एग्जामिनर्स होते हैं वो उनकी थोड़ी सी एज हो रखी होती है, हमें उन्हें कंफर्ट के अंदर रखना है। अगर आप जो है खुचड़ पुचड़ बिल्कुल स्टार्टिंग के पेजेस पे ही कर दोगे तो मज़ा नहीं आएगा। और इनफैक्ट अगर आप इनकी आंसर शीट भी देखोगे ना, यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को लेके जाऊं तो आप एक चीज़ नोटिस करोगे बेटा कि यहाँ पे इन्होंने पेज नंबर थ्री से जो अपना आंसर करना स्टार्ट किया है। इसका मतलब यह है कि जो हमारा पहला पेज हमें मिलता है उसके ऊपर हम अपना नाम वगैरह सारी चीज़ें लिखते हैं, उसके नीचे हमें इतना सा स्पेस मिल जाता है। इन्होंने वहां से भी स्टार्ट नहीं किया। उसका पेज इन्होंने पलटा तो लेफ्ट हैंड साइड होती है, इन्होंने वहां से भी स्टार्ट नहीं किया, इन्होंने राइट हैंड साइड से जो है पेपर स्टार्ट किया। देखो ये रहा इनका पेज नंबर टू, इन्होंने यहाँ से भी स्टार्ट नहीं किया। और हमेशा हमारे स्कूल के अंदर ऐसा होता है कि भाई हम जो अपनी कॉपी का राइट हैंड साइड वाला पेज होता है उसके नीचे इतनी मोटी बुकलेट होती है, वहाँ पर हैंड राइटिंग अच्छी आती है। तो मेरे भाई आप जो है पेज नंबर थ्री से स्टार्ट कर सकते हो, पेजेस की चिंता मत करना, अच्छी खासी मोटी जो है आपको वो आंसर शीट मिलती है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान रखनी है अब, blank space after every section. यार ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को अब बता रहा हूं। यार देखो, अगर आप इनकी आंसर शीट देखोगे, मैं आप लोगों को जरा लेके चलता हूं यहां पे, अगर आप इनके आंसर्स देखोगे तो यहाँ पे ये इनका खत्म हुआ, ये इन्होंने स्पेस छोड़ दिया, ये खत्म हुआ, ये स्पेस छोड़ दिया। और सबसे मजेदारी वाली बात इन्होंने क्या की हुई है, सिर्फ पेंसिल से एक लाइन यहाँ पे डाली हुई है, जिससे हो क्या रहा है, जिससे हो सिंपल सिंपल ये रहा है कि भाई आपको पता चल रहा है, एग्जामिनर को बिल्कुल क्लियर कट पता चल रहा है कि भाई कौन सा आंसर कहाँ खत्म हो रहा है, कहाँ स्टार्ट हो रहा है। आप खुद देखो बेचा, हर जगह इन्होंने जो है प्रॉपर ऐसे मार्किंग की हुई है, बहुत क्लियर, बहुत चीज़ें जो है इन्होंने साफ सुथरी प्रेजेंटेबल बनाई हुई है। तो ये आदत आप अभी से डाल लो, तभी जो है एग्जामिनर के अंदर Examiner के साथ अच्छा करोगे। अब उसके बाद सबसे बड़ा जो है डाउट आप लोगों को आता है कि सर कौन से सेक्शन से स्टार्ट करें। मैं आप लोगों को पर्सनल रिकमेंडेशन देखूंगा। देखो यार, आप किसी भी सेक्शन से स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे इन बच्चे ने जो है सेक्शन ए से स्टार्ट किया है। मैं आपको पर्सनल एक चीज़ रिकमेंड कर रहा हूँ, बहुत से बच्चों की मैं आंसर कॉपीज जो है वो चेक करता हूँ। आप सेक्शन सी से स्टार्ट करो, उससे होता क्या है, आपके हाथ में कीवर्ड्स होते हैं, जो चैप्टर होता है वो आपने प्रॉपर पढ़ा होता है, आप घर से हाथ के नीचे से जो है प्रैक्टिस करके आ रखे होते हो, तो जो स्टार्टिंग के पेजेस होते हैं उसमें गलती होने के, उसमें एरर होने के बहुत कम चांसेस होते हैं। यार देखो, हर जो भी हमारा लिटरेचर वाले आंसर्स होते हैं, हर आंसर के अंदर कुछ ना कुछ कीवर्ड्स होते हैं जो कि एग्जामिनर ढूंढ रहा होता है। वो आपने घर पे प्रैक्टिस की हुई है तो आपके स्टार्टिंग के पाँच छः पेज इतने साफ हो जाते हैं कि एग्जामिनर आप पे भरोसा करने लगता है। एग्जामिनर को ये पता चल जाता है कि भाई बच्चे ने पढ़ाई बहुत अच्छी की हुई है, तो उससे जो आगे वाली गलतियां भी होती है ना, तो बहुत सी गलती जो है एग्जामिनर नोटिस में लेते भी नहीं है, क्योंकि उनको आप पे भरोसा आ जाता है। और वही कीवर्ड्स अगर आपको नहीं पता ना, भाई मैं इस चैनल में प्रॉपर कंप्लीट प्रिपरेशन करा रहा हूँ, हर एक चैप्टर की समरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जरूर करते हुए चले जाना, आप लोगों को हर चैप्टर के कीवर्ड पता चल जाएंगे, मजे आ जाएंगे। उसी के साथ आपका राइटिंग सेक्शन भी जो है मैं प्रॉपर अपलोड कर चुका हूँ, ये एक्सेल का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डलवा दूंगा, ठीक है। तो सेक्शन सी से स्टार्ट करो, उसके बाद आप सेक्शन ए की तरफ आ जाओ और सेक्शन बी को जो आप एंड के अंदर कर सकते हो। एक चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखनी है, हमेशा एक सीक्वेंस आपको फॉलो करना है। बेटा अगर मैं आप लोगों को टॉपर की आंसर शीट दिखाऊंगा, यहाँ पे अगर वन पॉइंट वन का आंसर किया है तो ए, यहाँ पे आप देख सकते हो A B C D E, ये प्रॉपर फॉलो जो है उन्होंने किया। इसमें से देखो हो सकता है कि उनको एक जो है वो ऑप्शन ना करना हो, ठीक है, छह में से कोई पांच करने हो, तो उन्होंने जो है डी वाला नहीं किया, उसके बाद डायरेक्ट ई वाला कर दिया, सेकंड का ए, फिर सेकंड का बी, then ये जो सीक्वेंस होता है, then second का सी, सेकंड का डी, फिर उसके बाद ई, फिर उसके बाद ये देखो ये आ गया वन पॉइंट थ्री, फिर उसके बाद आपका सेक्शन इन्होंने चेंज कर दिया होगा आगे। तो भाई ये इस तरीके से जब आप चलते हो ना, एग्जामिनर को बार बार क्वेश्चन पेपर पलटना नहीं होता। अगर बार बार आपका आंसर शीट चेक करते हुए एग्जामिनर क्वेश्चन पेपर पलट रहे हैं, उन्हें थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट होगा। हमें उन्हें ईज देना है, हमें उन्हें बताना है कि सर मैं बहुत अच्छा बच्चा हूँ, मैंने बहुत अच्छे से तैयारी की हुई है, मैं आपको बिल्कुल कंफर्ट जोन के अंदर रखूंगा। ये माइंडसेट से अगर पेपर लिखोगे ना, कहीं दिक्कतें आएंगी नहीं। Then उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको करनी है, that is जो आपकी कटिंग्स होनी चाहिए वो बहुत नीट होनी चाहिए। यार देखो ऐसा नहीं है कि इन बच्चे से जो है कटिंग नहीं हुई, आप इनफैक्ट अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बच्चे ने जो है कटिंग की हुई है, लेकिन ये जो कटिंग हुई हुई है वो बहुत ही साफ तरीके से हुई है। उन्होंने क्या किया कि भाई यहाँ पे अगर कटिंग हुई है, उन्होंने बस एक कांटा मारा और ऊपर लिख दिया। आप क्या करते हो, मान लो यहाँ पे गलती हुई है तो इसको ऐसे बॉक्स बना दोगे, इसके अंदर इस तरीके से जो है कर दोगे। यहाँ पे अगर चीज़ हाईलाइट नहीं भी होनी होती ना तो भी चीज़ हाईलाइट होके आ जाती है। ध्यान रखना एग्जामिनर है भाई, यहाँ पे एक कांटा मारोगे हो सकता है एग्जामिनर उसको पढ़े भी ना, तो इसी तरीके से काटो। और हो सकता है कि भाई आगे आगे मान लो आपसे पूरी पूरी लाइन भी अगर गलत हो जाती है तो इसका सिंपल सा सिर्फ एक ही तरीका बेटा कांटा मारने का, that is ये प्यारा सा तरीका, ऐसे कांटा मारो और आगे वाली लाइन से लिखना शुरू कर दो।
मोस्ट ऑफ the cases के अंदर मेरे पास खुद भी, क्योंकि देखो सौ कॉपीज़ होते हैं, डेढ़ सौ कॉपीज़ होती है, मेरे पास भी जब कॉपीज़ आती है काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो नोटिस में नहीं आ पाती है। तो ये मैं आपको इंटरनल चीज़ें बता रहा हूँ, बहुत कायदे की बातें बता रहा हूँ, आपको मज़ा आ जाएगा। Then उसके बाद एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, लॉन्ग आंसर्स। यार देखो आप वर्ड लिमिट की चिंता मत करो, आपके आंसर्स अगर बड़े हो रहे हैं कोई बात नहीं, बट एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप स्लो राइटर हो तो प्लीज़ आप जो है बड़े आंसर्स मत लिखना। उससे होगा क्या कि या तो ग्रामेटिकल मिस्टेक होगी और टाइम जो है वो ज़्यादा लगता रहेगा। इंग्लिश के पेपर में सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि हमें टाइम की जो है वो बहुत वैल्यू करनी होती है, पेपर टाइम से ख़त्म नहीं हो पाता। तो लॉन्ग आंसर तभी लिखना जब आप अच्छे से जो है करते हो, अच्छे से जो है आंसर्स की फ्रेमिंग करते हो। Then उसके बाद हमेशा पेज आपको छोड़ना है हर एक सेक्शन खत्म होने के बाद। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो देखो सेक्शन सी जो है बिल्कुल उन्होंने नए पेज से स्टार्ट किया हुआ है, हालांकि इनके इनका जो है सेक्शन वो वहीं पे खत्म हो रखा है, बिल्कुल एंड में ही आके खत्म हुआ है। लेकिन अगर मान लो यहाँ पे आप अगर पेपर अटेम्प्ट ले रहे हो बेटा, और आप अगर पेपर अटेम्प्ट ले रहे हो, आपका पेपर जो है सेक्शन बी जो है वो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आके खत्म हो जाता है, तो यहाँ पे सेक्शन सी मत घुसा देना, ठीक है। या फिर आपका सेक्शन ए यहाँ पे खत्म हो रहा है तो यहाँ पे ऐसे सेक्शन बी जो है वो मत कर देना, सेक्शन बी करके यहीं पे नोटिस इतना सा मत लिख देना। ये बहुत ही गंदा लगता है, बहुत ही खराब लगता है। मैं बार बार कह रहा हूँ पेजेस की चिंता मत करना, हर जब भी सेक्शन खत्म हो, किसी भी पॉइंट पे खत्म हो, पेज पूरा छोड़ दो, नए पेज से ही सेक्शन की स्टार्टिंग करो ताकि एग्जामिनर को ईज रहे। Then उसके बाद यहाँ पे मैंने आपको एट्थ पॉइंट तो बताया ही है कि भाई आप लोगों को जो है हर एक आंसर के बाद जो है लाइन खींचनी है। Then उसके बाद अगर मैं लिटरेचर की बात करूं, देखो सबसे सही स्टार्ट मैंने आप लोगों को बताया, हमारा जो है लिटरेचर का जो है वो सही स्टार्ट होता है, क्योंकि उसके अंदर हम करेक्ट आंसर्स कर रहे होते हैं, उसके अंदर हम इंटेलिजेंट आंसर्स कर रहे होते हैं। इंटेलिजेंट आंसर से मेरा मतलब है कि जो कीवर्ड्स होते हैं वो हमारे दिमाग में होते हैं, वो हम सीधा सीधा रखते हैं, उससे आंसर्स जो है वो गलत होने के, हमारे खराब होने के आंसर शीट जो है वो बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन में आती है। Then उसके बाद वर्ड लिमिट की कोई दिक्कत नहीं, बस एक चीज़ ध्यान रखना कि अगर आप स्लो राइटर हो तो वर्ड लिमिट का खास ख्याल रखना है आप लोगों को, तब क्रॉस मत रखना, ठीक है। और हमेशा जो है सेक्शन सी भी अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो नए पेज से ही आप बिल्कुल उसको स्टार्ट करेंगे। Then उसके बाद राइटिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करता हूँ तो देखो ऐसा नहीं है कि आप जो है फिलोक्सनस ना हिलिफिलिफिकेशन इस तरीके की वोकैबुलरी यूज़ करो, नहीं। अगर आप यहाँ पे इनकी आंसर शीट को थॉरली पढ़ोगे तो आप ये चीज़ फील करोगे कि इन्होंने बहुत ही हैवी वोकैबुलरी यूज़ नहीं करी है, बहुत ही माइल्ड, बहुत ही प्यारी सी वोकैबुलरी यूज़ करी है। तो वो फैंसी वर्ड्स के चक्कर के अंदर बिल्कुल भी मत घुस जाना कि बहुत ही फैंसी वर्ड्स पकड़ रहे हो। बेसिक वर्ड्स पकड़ने हैं, स्मार्ट वर्ड्स पकड़ने हैं। हालांकि हमें जो है ईडियम एंड फ्रेजेस पे जो है वो रिलाई करना है, क्योंकि इन्होंने जो है वो बहुत अच्छे अच्छे ईडियम्स जो है वो अपने आंसर्स के अंदर लिखे हैं। उससे होता क्या है, जब आप ईडियम एंड फ्रेजेस यूज करते हो एग्जामिनर को आप पे भरोसा आता है कि यार ये बहुत क्रिएटिवली लिखता है। और मैं बहुत जल्दी इसके ऊपर जो है वीडियो बना दूंगा, मुझे कॉमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि क्या आपको वोकैबुलरी और ईडियम्स की वीडियो चाहिए तो मैं बिल्कुल बना दूंगा। हमेशा ध्यान रखना जब भी आप राइटिंग सेक्शन की बात करोगे वहाँ पे पॉपुलर एग्जाम्पल जो है वो यूज़ करो। जैसे कि इन्होंने आंसर शीट के अंदर जो है वो हिमा दास का जो है वो इस्तेमाल किया था, बहुत बच्चे नरेंद्र मोदी का इस्तेमाल करते हैं। बट एक चीज़ ध्यान रखना कि अगर आप पॉलिटिकल फिगर इस्तेमाल करो तो उसको बहुत ध्यान से इस्तेमाल करना। मैं तो इनफैक्ट ये चीज़ कहूँगा कि उसको इस्तेमाल ना ही करो, क्योंकि हो सकता है आपका श्री नरेंद्र मोदी जी को लेकर जो पॉलिटिकल व्यू हो, जो एग्जामिनर है उनका कुछ और पॉलिटिकल व्यू हो सकता है, तो फालतू का रिस्क हमें नहीं पालना है। मैं आपको पर्सनली एक चीज़ रिकमेंड करता हूँ कि जैसे सर हमारे जो टाटा हैं, ठीक है, हमारे रतन टाटा सर है, उनके लिए हर हिंदुस्तानी के मन के अंदर जो है वो इज्जत है। तो अगर आप पॉपुलर एग्जाम्पल्स कुछ लेकर आ रहे हो तो कुछ ढंग का एग्जाम्पल लेकर आना। Please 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 political figures use मत करना, हो सकता है कि आपको वो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार लो, ठीक है। जो भी आप अपने आंसर्स रखोगे उनको बहुत ही मॉरली करेक्ट आंसर्स रखना, जैसे कि उस उनके अंदर आपका दिखना चाहिए कि भाई मैं बहुत हार्ड वर्क करना चाहता हूँ, मैं सोसाइटी के लिए बहुत डिटर्मिने डिटरमाइंड हूँ, मैं सोसाइटी के अंदर बहुत चेंजेस लाना चाहता हूँ, मैं बच्चों को पढ़ाना चाहता हूँ। इससे आपके आंसर जो है वो मॉरली करेक्ट दिखते हैं कि यार एग्जामिनर को लगता है कि यार ये बच्चा वाकई ही पढ़ा लिखा है और ये एक्चुअल में फ्यूचर में कुछ जो है अच्छा करना चाहता है। तो यार ये जो चीज़ें हैं ना, आप आप पे एग्जामिनर को बहुत ही ज़्यादा भरोसा आता है, ठीक है। और यार अगर आप लोग भी इस वीडियो को शेयर करोगे तो जाहिर सी बात है मॉरली आप लोग भी जो है चीज़ें बिल्कुल ठीक कर रहे हो। तो यस, ये चीज़ें आपको जो है बिल्कुल खास ख्याल रखनी है। और यार जाते जाते मैं आप लोगों को एक चीज़ बोलूँगा, मैंने आपसे वादा किया हुआ है कि मैं आपका क्लास ट्वेल्थ के अंदर अस्सी में से अस्सी तो निकलवाऊंगा, plus C U E T जो आप लोगों को देना है ना उसके अंदर भी मैं हमेशा आप लोगों के साथ खड़ा हूँ। यार हमारा रिसेंटली बैच मैंने जो लॉन्च किया है उसका प्राइस मैं अगर आप लोगों के सामने बताऊँ तो ये बहुत ही मिनिमम प्राइस है भाई। इस प्राइस के अंदर आपका सी यू ई टी का language, I P MAT Indore, Rohtak, JIPMAT, हर एक एग्जाम का जहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज आती है कंप्लीट प्रिपरेशन हो जाएगी। आपकी live classes, e books, mocks, doubt support, हर एक चीज़ जो मैं देने वाला हूँ। सो भाई आपका इंग्लिश का बोर्ड एग्जामिनेशन का पूरा इंतजाम किया हुआ है, सी यू ई टी का इंग्लिश लैंग्वेज का पूरा इंतजाम किया हुआ है। I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी। ऐसी ही बेस्ट ऑथेंटिक जेन्युइन वीडियोस मैं आप लोगों के लिए बनाता रहता हूँ। टॉपर्स की जो आंसर शीट है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डलवा रहा हूँ, वहां से आप जरूर ले लीजिएगा। मिलता है ऐसे किसी बेस्ट और ऑथेंटिक वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाजत। Till then bye and take care.